Hello everyone, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS astrology. दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि शुक्र और ketu का योग आदमी को व्यभिचारी क्यों बना देता है। यानी venus एंड ketu अगर दोनों एक साथ आपके बर्थ चार्ट में प्लेस्ड होते हैं तो वो आपको व्यभिचार क्यों देते हैं, इसके पीछे का रीज़न क्या है। और व्यभिचार अगर आप नहीं समझते हैं तो व्यभिचार का मतलब ये होता है कि जब एक इंसान कई लोगों से फिजिकल रिलेशन में रहता है, यानी बनाता है। तो ऐसा क्यों है? venus को लव के लिए देखा जाता है, केयर के लिए देखा जाता है, कंपैशन के लिए देखा जाता है, यूनिटी के लिए देखा जाता है, और जो भी हमारी कमिटमेंट होती है वो venus से देखी जाती है। venus यानी आपकी वाइफ, venus यानी आपकी गर्लफ्रेंड, venus यानी आपका लव, आपका केयर, आपका कंपैशन, आपकी यूनिटी और आपका कमिटमेंट। और ketu, ketu को सेपरेशन के लिए देखा जाता है। ketu डिटैचमेंट का कारक है, डाइवोर्स का कारक है। ketu हमें चीज़ों से सेपरेट कर देता है और ketu जो भी हमारे सोशल नॉर्म्स होते हैं उनको फॉलो नहीं करता है। ketu अगर venus के साथ प्लेस्ड हो, और जैसे मैंने बताया कि venus का संबंध कमिटमेंट से है, तो यहाँ पर ketu किसी भी कमिटमेंट को फॉलो नहीं करता है। तो इसलिए एक पर्सन जिसके बर्थ चार्ट में ketu और venus का योग है, वो किसी के साथ भी अपना जो कमिटमेंट है उसको फॉलो नहीं करता है और एक रिलेशन के बाद दूसरा रिलेशन बदलता रहता है। लेकिन ऐसे इंसान को कभी भी मन का सुख, आत्मिक सुख और जो भी प्यार के अंदर जो एक सुख होता है कि इंसान किसी से प्यार करता है तो उसके साथ जब भी वो बात करता है, बैठता है, उठता है, तो एक सुकून को महसूस करता है, एक सुख को महसूस करता है। लेकिन venus और ketu वाला जो इंसान होता है वो सुख को महसूस नहीं कर पाता है। उसको लगता है कुछ कमी है, उसको लगता है कि एक्स्ट्रा कुछ चाहिए, कुछ डिफरेंट चाहिए, इसलिए वो अपने मन के प्यास के लिए, मन की थ्रस्ट के लिए वो इधर उधर भटकता रहता है, लेकिन जीवन में कभी भी उसको सुख नहीं मिलता है। तो इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको ये करना है कि अगर आपके बर्थ चार्ट में venus ketu का योग बना हुआ है तो आप अपने प्यार की तलाश में अगर भटक रहे हैं, मन को संतुष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और मन को बैलेंस करने के लिए अगर आपके अंदर भटकाव है, आप जीवन में भटक रहे हैं, पैसे खर्च कर रहे हैं, तो सारी चीज़ आपके लिए बेमानी है और बेकार है। तो इसमें आपको एक ऐसा पार्टनर ढूंढना चाहिए जो लॉयल हो, जो अच्छा हो, जो आपसे प्यार करे, जो आपसे बात करे और आपके साथ रहे। लेकिन उस पार्टनर के साथ भी आपको लॉयल रहना है। अगर वो पार्टनर लॉयल नहीं रहता है, इन केस मान लेते हैं कि पार्टनर भी लॉयल नहीं है, तो ये जो व्यभिचार है ये जीवन में आपका कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता है।
तो venus ketu का योग अगर किसी के बर्थ चार्ट में बनता है तो इंसान कई बार व्यभिचारी हो जाता है, एक से ज़्यादा रिलेशनशिप में आता है और उसके कारण उसका जो मन का सुख है, उसका जो प्यार है, उसकी जो निंद्रा है, उसका जो आत्मिक सुख है, वो सारी चीज़ें बिगड़ जाती है। और कई बार ऐसा भी देखा गया है कि venus को जैसे हम वेल्थ से जोड़ते हैं, क्योंकि venus की जो डेटी है वो है लक्ष्मी, और लक्ष्मी की प्लेसमेंट अगर ketu के साथ हो जाए तो ऐसे इंसान के पास लक्ष्मी भी ज़्यादा टाइम तक नहीं टिकती है। अगर आप बहुत ज़्यादा पैसे वाले हैं तो आपको अपने पैसे की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। हो सकता है इन फ्यूचर कभी भी आपको पैसे का लॉस हो जाए। सो गाइज, आज मैंने आपको बताया venus और ketu के बारे में। अगर आप भी जानना चाहते हैं अपने बर्थ चार्ट के बारे में तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनल हमसे मिलना चाहें तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू हमसे मिल भी सकते हैं, बात भी कर सकते हैं और गाइज आप हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.